YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं CTET की तैयारी कर रहे हैं, इसमें हम मैथ, अपना मैथ का जो सेक्शन है, मैथ यहाँ पर अपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस यहाँ पर करें। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है मैथ का कि आरोही क्रम, जो आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तृतीय स्थान पर होगी। कौन से, यानी तृतीय स्थान पर वो संख्या आपको बतानी है। तो कौन सी थर्ड जो पोजीशन है, थर्ड पोजीशन पर आपके आते हैं, थर्ड प्लेस पर जो आती है। तो पहले इसे आरोही क्रम पर आपको लगाना है। तो आरोही जो क्रम इसका होगा, तो इसके तो सबसे पहले इसमें आते हैं आठ पॉइंट। तो इसमें सबसे फर्स्ट इसे हम आरोही क्रम में संख्या को लगाएंगे, ये आपकी आपकी जीरो पॉइंट आठ आठ छोटी, ये आपका आठ आठ हो गई, ये छोटी है किससे, और ये आपकी छोटी है। इसके बाद है आठ पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो आठ, फिर ये छोटी है आपकी आठ पॉइंट ज़ीरो आठ से, आठ पॉइंट ज़ीरो आठ से। Then आपकी आती है अगला पॉइंट की, इसके बाद कि ये है आपकी आठ पॉइंट आठ ज़ीरो और ये छोटी है आठ पॉइंट आठ ज़ीरो आठ से। तो यहाँ पर कौन सी पोजीशन, यानी तृतीय स्थान पर आपका पूछा पूछा गया है। तो तृतीय स्थान पर आपके आते हैं आठ पॉइंट ज़ीरो आठ। तो आठ पॉइंट ज़ीरो आठ कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसमें दिया गया है कि सोलह पॉइंट पाँच multiply three minus thirty five divide by by divide by आपका फाइव है, माइनस के थ्री इंटू थर्टीन पॉइंट फाइव का मान पूछा गया है। वैल्यू यहाँ पर पूछी गई है कि इसकी वैल्यू कैसे आएगी। तो जो बोर्ड मास का जो रूल है, यानी बोर्ड मास से इसे हम अब इसे सॉल्व करेंगे, यानी इसमें सबसे पहले हमें जो ब्रैकेट है वो हटाना होगा। तो सबसे फर्स्टली इसमें आता है ये आपका है कि सिक्सटीन पॉइंट फाइव ये आपको दिया गया। इसके बाद कि sixteen point five multiply by three minus seven आपका हो जाएगा, क्योंकि पाँच सत्ते पैंतीस आपका होता है, पैंतीस को पाँच से भाग करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, सात आपका आया, मल्टीप्लाई बाय आपका है कि थर्टीन पॉइंट फाइव आपका हो गया, थर्टीन पॉइंट फाइव हो गया। इसके बाद आता है कि सिक्सटीन पॉइंट नाइन की जो मल्टीप्लाई है वो तीन में करते हैं, यानी सोलह पॉइंट पाँच की मल्टीप्लाई जब तीन से करेंगे तो ये आपका हो जाएगा उनचास पॉइंट पाँच मल्टी, फिर आपका है माइनस सेवन माइनस, इसके बाद आता है माइनस के आपका ये आपका माइनस सेवन माइनस थ्री आपका था, माइनस सेवन माइनस के थ्री, माइनस सेवन माइनस के थ्री आपका था, मल्टीप्लाई इंटू थर्टीन पॉइंट फाइव। तो अब ये आपका आ जाएगा सात। इसके बाद जब तेरह पॉइंट पाँच की मल्टीप्लाई हम तीन से करते हैं तो ये आपका आता है फोर्टीन पॉइंट फाइव। अब ये हो जाएगा आपका forty nine point five minus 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 क्या हो जाएगा आपके प्लस हो जाएंगे, तो फोर्टी पॉइंट फाइव और सेवन जब इसमें प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो अब कितना आंसर यहाँ पर आता है फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव में से जब हम माइनस करेंगे फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव को तो टू आपका आएगा। तो टू क्या है आंसर आपका है, तो टू कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है question number third. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्ड की दो बटे पाँच प्लस तीन बटे चार बराबर है, तो दो बटे पाँच और तीन बटे चार क्या है बराबर आपका है, तो प्लस इसमें आपका ये बराबर दिया गया है। तो यहाँ पर जब हम पाँच और चार का एलसीएम लेंगे तो पाँच चौक बीस, यानी जो एलसीएम आता है वो कितना आया बीस आपका आएगा। एलसीएम कितना आया बीस आया, तो अब ये आपका हो जाएगा बीस आपका हो गया, तो पाँच चौक बीस और तो यहाँ पर आ जाएगा आठ प्लस पंद्रह, आठ प्लस पंद्रह जो कि आपका आठ और पंद्रह होता है तेईस, और तेईस बटे बीस हो जाएगा, तो ये आपका आता है बीस एकम बीस, एक सही तीन बटे बीस आपका आएगा। तो एक सही तीन बटे बीस कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी ही राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर है कि पच्चीस नब्बे इकतीस में पाँच के स्थानीय मान तथा सैंतीस जीरो आठ नौ में तीन के अंकित मान में अंतर पूछा गया है, डिफरेंस यहाँ पर पूछा गया है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले जो संख्या हमें दी गई है स्थानीय मान में, तो पच्चीस नब्बे इकतीस में पाँच के स्थानीय मान, तो पाँच का स्थानीय मान, तो जो पाँच लिखने के बाद इसमें जितनी संख्या इससे पहले इससे पहले जितनी संख्या उतनी आपको जीरो लगा देनी है। तो चार संख्या आपकी है, तो यहाँ पर चार जीरो लगाने के बाद क्या हो जाएगी, इसकी मल्टीप्लाई आपको कर देना है, यानी चार जीरो से इसको मल्टीप्लाई कर देना है, तो कितना आ जाएगा ये आपका पचास हज़ार हो जाएगा। अब ये आगा पचास हज़ार आपका हो गया। अब अगले में जो संख्या आपको दी गई है सैंतीस जीरो आठ नौ में, इसका जो अंकित मान होता है, कौन सा मान, जो फेस वैल्यू होता है, अंकित मान इसमें पूछा गया है, तो अंकित मान निकालें, यानी तीन का, किसका सैंतीस जीरो आठ नौ में, तो अंकित तीन का अंकित मान क्या हो जाएगा, अंकित मान आपका तीन ही होगा। तो यहाँ पर अंकित मान कितना आएगा तीन। तो पचास हजार में से इसमें फिर डिफरेंस इसमें पूछा गया, अंतर पूछा गया है दोनों में, तो पचास हजार में से हम माइनस कर देंगे तीन, तो कितना आ जाएगा, ये आएगा उनचास हजार नौ सौ सत्तानवे। तो कौन सा ऑप्शन में आपको दिया गया है उनचास हजार नौ सौ सत्तानवे, ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी ही यहाँ पर राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव कि एक बाग है, एक बाग में आम के वृक्षों की संख्या सभी वृक्षों की संख्या का एक बटे पाँच भाग है। आधे वृक्ष अशोक के हैं और शेष नीम के वृक्ष आपके हैं। तो इसमें नीम के वृक्षों की संख्या बारह है, तो बाग में आम के कितने वृक्ष आपके हैं? तो चलिए इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लिया हमने कि सभी वृक्षों की जो संख्या है वो x मान ली, कि माना सपोज कर लिया कि जितने भी वृक्ष है सभी वृक्षों की संख्या कितनी हो गई, x आपकी होगी। सभी वृक्षों की संख्या x आपकी होती है, कितनी हो गई, यानी x सपोज किया है हमने ये। तो आम के वृक्षों की संख्या, जो आम है, आम के वृक्षों की संख्या कितनी हो गई, आम के वृक्ष आपको, तो ये हो जाएगी x प्लस एक बटे पाँच आपको दिया गया है, तो ये इक्वल कितना हो गया, एक्स बटे पाँच आपका हो गया। अब आता है अशोक के वृक्षों की संख्या, जो अशोक के वृक्षों की जो संख्या है वो यहाँ पर कितनी दी गई है, एक्स बटे दो आपका है। इसके बाद है शेष वृक्षों की संख्या, जो शेष वृक्षों की संख्या अब हम इसमें निकालेंगे तो ये क्या से होगा, ये हो जाएगा आपका x माइनस एक्स बटे पाँच प्लस एक्स बट एक्स प्लस दो। तो जब इसे सोल्व हम करेंगे, इसके बाद इसको सोल्व करते हैं तो ये आता है आपका x माइनस एक्स बटे पाँच प्लस एक्स बटे दो। इसको सोल्व करना है तो यहाँ पर आ जाएगा x माइनस, ये आपका एलसीएम जो आया इसका टेन आपका आता है, पाँच दूनी दस, दस एलसीएम आ गया। अब आता है two x plus five x, तो ये हो जाएगा x माइनस सेवन एक्स, पाँच और दो सात, सात एक्स आपका हो गया, तो एक्स सात ये आपका हो गया दस। तो अब आपका आगे आएगा इसमें नेक्स्ट यहाँ पर आता है कि थ्री एक्स बाय टेन आपका हो गया, थ्री एक्स बाय टेन हो गया। तो इसमें जो शेष वृक्ष जो नीम के हैं और आम जो आपके हैं, तो शेष वृक्ष है नीम के हैं और आम या फिर जो नीम के वृक्षों की जो संख्या है वो यहाँ पर बारह आपको दी गई है। कितनी दी गई है, बारह इसमें आपको दी गई है। कितनी है, बारह है। तो यहाँ पर अब आगे होगा इसका कि थ्री एक्स बाय टेन बड़ा इक्वल हो गया ट्वेल्व आपका। अब इसको जैसे सोल्व करेंगे तो x बराबर x के बराबर क्या होगा आपका ट्वेल्व इंटू टेन आपका हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा तीन चौक बारह, तो चालीस आपका आएगा। तो x की जो x के बराबर कितना हो जाएगा, चालीस आपका हो गया। तो कुल वृक्षों की जो संख्या है वो तो चालीस आपकी होगी, तो कुल वृक्षों की जो संख्या है वो कितनी आई, चालीस आपकी आ गई। कुल वृक्षों की संख्या फोर्टी आपकी हुई। अब है जो आम के वृक्षों की संख्या, किसके, जो आम के वृक्ष है उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, एक्स बाय फाइव आपका था, तो ये हो जाएगा चालीस बटे पाँच, तो कितना हो जाएगा पाँच अट्ठे चालीस, आठ आपका आएगा। कितना आया, आठ। तो आठ कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन ए ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स कि तीन ब्रांड है ए, बी तथा सी के पेन क्रमशः पाँच, छः और बारह के पैकेटों में उपलब्ध है। यदि एक दुकानदार को तीनों प्रकार के पेन समान संख्या में खरीदने हैं तो उसके द्वारा खरीदे जाने वाले पैकेटों की न्यूनतम संख्याएं पूछी गई है कि न्यूनतम संख्याएं क्या होगी। तो चलिए यहाँ पर जो पाँच, छः, बारह का एलसीएम हमें ज्ञात करना है, तो पाँच, छः, बारह का जो एलसीएम आएगा वो आ जाएगा साठ। एलसीएम कितना आया, साठ आपका आता है। तो ब्रांड ए के पैकेटों की संख्या अगर हम निकालते तो ए के पैकेटों की अगर संख्या निकालेंगे तो ये हो जाएगी साठ बटे पाँच, तो ये कितना बारह आपका आ गया। इसी तरह बी की निकालते हैं तो बी में कितना था, बी में आपका है साठ बटे छः आपका है, तो ये दस हो जाएगा। इसके बाद सी, सी में है साठ बटे बारह यानी बारह पंजे साठ, पाँच आपका हो गया। तो खरीदे जाने वाले पैकेटों की जो संख्या है बारह, दस और पाँच आपके आते हैं। कितनी आई, बारह, दस और पाँच। बारह, दस, पाँच कौन सा ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए ही इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बीस दिनों में मिनटों की संख्या निम्न में से किसके सेकंडों की संख्या के बराबर होगी। तो इसमें सबसे पहले जो आपका एक दिन में, एक दिन में जो मिनटों की संख्या होती है, तो एक दिन में हमें मिनटों की संख्या इसमें निकालेंगे। तो एक दिन में मिनटों की संख्या कितनी होती है, तो एक दिन में मिनटों की संख्या यानी चौबीस घंटे आपके होते हैं और साठ मिनट, चौबीस गुना साठ इसमें कर देंगे मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा चौदह सौ चालीस। तो इसमें जो बीस मिनट की हमें निकालनी है, तो बीस मिनट की जब निकालेंगे बीस दिन में जो मिनटों की जो संख्या है अगर उसको निकालना है तो चौदह सौ चालीस की जो मल्टीप्लाई है वो बीस से हम कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये आता है अट्ठाईस हज़ार आठ सौ आपका आएगा। इसके बाद जैसे क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि एक घंटे में, एक घंटे में सेकंड, एक जो घंटे है उसमें सेकंड की संख्या, एक घंटे में सेकंड की संख्या अगर हम निकालते हैं तो वो आएगी आपकी साठ गुना साठ, कितनी हो जाएगी, छत्तीस सौ आपकी हो जाएगी। अब है आपका आठ घंटे में, अब हमें निकालने कितने, आठ घंटे में सेकंड की संख्या, तो ये छत्तीस सौ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे आठ को, तो आठ को मल्टीप्लाई करने के बाद ये आता है हमारा अट्ठाईस हज़ार आठ सौ। कितना आएगा, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ आता है। अब कि जो स्पष्ट इसमें क्या है कि बीस दिन में, जो बीस दिन में मिनटों की संख्या भी अट्ठाईस हज़ार आठ सौ आई और आठ घंटे में जो सेकंडों की यानी आठ घंटे के सेकंडों की संख्या आपकी क्या है, बराबर आपकी आती है, वो भी आपकी अट्ठाईस हज़ार आठ सौ है। तो इसमें क्वेश्चन जो होता है क्वेश्चन नंबर सेवन में राइट आंसर हो जाएगा आठ घंटे, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट कि एक दुकानदार ने इक्यावन, एक दुकानदार है उसने फाइव पॉइंट वन के जी क्या लिए, बादाम लिए।
तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ ग्राम उसने किशमिश ली, दो पॉइंट छः किलोग्राम काजुओं को मिला दिया तथा इस मिश्रण के बराबर बराबर चार दर्जन पैकेट उसने बनाए। प्रत्येक पैकेट का जो भार होगा, जो वेट होगा, उसमें पूछा गया कि जो भार है वो ग्राम में आपको बताना है कि क्या होगा। तो चलिए इसमें उसने जो बादाम लिए हैं उसने फाइव पॉइंट वन के जी लिए हैं, किशमिश उसने उन्नीस सौ ग्राम किशमिश ली है और काजू उसने टू पॉइंट सिक्स के जी लिया है। तो टोटल जो इसका मिक्सचर हुआ, इस तीन तीनों को जोड़ लेते हैं, ये आपका है five point one plus five point one आपका है, इसके बाद है वन पॉइंट नाइन, ये सभी हम केजी में कर लेते हैं, फिर है टू पॉइंट सिक्स के जी। तो इन तो तीनों को जब हम जोड़ लेते हैं, टोटल करेंगे तो ये आपका आता है नाइन पॉइंट सिक्स के जी। तो इसमें एक दर्जन यानी जो पैकेट एक दर्जन में कितने होते हैं, बारह आपके होते हैं, एक दर्जन में बारह बारह आपके पैकेट हो गए। अब इसने कितने दर्जन यानी इसने जो लिए चार दर्जन, तो चार दर्जन अगर हमें लेने हैं तो चार गुना बारह आपका हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस। तो कितने पैकेट हो गए, अड़तालीस इसमें पैकेट हो गए। ये हो गए इसमें चार गुना बारह, तो बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस जो है वो पैकेट हो गए, अड़तालीस पैकेट इसमें आपके हो गए। तो अब हमें निकालना क्या है कि 48 जो पैकेट है उनमें 9.6 जो किलोग्राम जो मिश्रण हुआ उसका यानी प्रत्येक पैकेट का भार हमें निकालना है। तो ये हो जाएगा अब आपका आगे कि छियानवे सौ बराबर बटे आपका होगा 48, यानी कितना 48। तो अब इससे जो वेट है वो आपका निकल जाएगा। तो कितना वेट आता है, 200 ग्राम आपका आएगा। कितना ग्राम आया, 200 ग्राम आपका एक पैकेट का भार। तो इसमें जो प्रत्येक पैकेट का जो भार है वो ग्राम में 200 ग्राम आएगा। तो ऑप्शन है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि 16 लीटर धारिता वाली एक बाल्टी है, पूर्ण रूप से दूध से भरी हुई है। बाल्टी के इस दूध को छोटे छोटे बर्तनों में भरा जाना है। बाल्टी में भरे समस्त दूध को एक मग के द्वारा 40 बार पूर्णतः भरकर छोटे छोटे जो बर्तन हैं उनमें स्थानांतरित किया जाता है। मग की धारिता पूछी गई है, जो मग है उसकी धारिता क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए एक लीटर, एक लीटर बराबर होता है आपका एक हज़ार मिलीलीटर हो जाएगा। इसके बाद 16 लीटर बराबर आपका हो जाएगा सोलह हज़ार मिलीलीटर, सोलह हज़ार एम एल हो गया। तो अब इसमें जो मग है, ये हमने जो पिक्चर इसमें बना लेते हैं, ये आपका क्या हो गया, मग आपका हो गया। और ये आपका जो है इसमें बाल्टी हमने ले ली, ये बाल्टी हो गई, ये आपकी बाल्टी है, इसमें मिल्क आपका भरा हुआ है। क्या है, मिल्क आपका है। तो मिल्क जो है वो सोलह सौ मीट सोलह हज़ार मीटर स्क्वायर, ये आपकी एक बाल्टी है। तो बाल्टी हमने ली हुई है। तो इसमें से ये आपका, ये हमने लिया है, ये मग हमने बनाया है जो एक्स, इसका ये हमारा एक्स एम एल आपका है। तो ये 40 बार, कितनी बार, 40 बार पूर्णतः भरकर छोटे बर्तनों में स्थानांतरित किया जाता है।
अब हम इसको निकालते हैं। तो मग की जो धारिता है, इसमें मग जो है, मग की धारिता निकालनी है। तो मग की धारिता, तो इसमें मग की जब धारिता निकालेंगे तो ये हो जाएगा चालीस गुना एक्स, चालीस गुना एक्स आपका हो गया इक्वल हो जाएगा सोलह हज़ार। कितना? सोलह हज़ार आपका दिया गया है। तो एक्स के बराबर, एक्स बराबर हो जाएगा सोलह हज़ार बटे चालीस आपका हो गया। तो जीरो से जीरो आपका कट जाए। अब आपका एक्स की जो वैल्यू आएगी वो आएगी चार सौ, चार चौक सोलह आपका हो जाएगा, चार चौक सोलह हो गया, यानी चार सौ एम एल आपका आएगा। कितना? चार सौ एम एल। तो x के बराबर जो मग की धारिता है वो चार सौ एम एल आएगी, ऑप्शन भी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर टेन है कि एक 120 सेंटीमीटर लंबी तार को मोड़कर एक समबाहु त्रिभुज का रूप दिया गया। समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई क्या होगी? जो लंबाई है वो पूछी गई है कि लंबाई इसमें क्या होगी। तो समबाहु त्रिभुज का जो परिमाप है, समबाहु त्रिभुज ये हो जाएगा आपका कि समबाहु त्रिभुज, जो त्रिभुज है, जो ट्रायंगल आपका है उसका परिमाप, ट्रायंगल का परिमाप बराबर हो जाएगा जो तार है, जो वायर है उसकी हाइट या फिर उसकी जो तो तार है उसकी जो लंबाई आपकी होती है। तो इसे निकालने के लिए कितनी दी गई है? तीन गुना भुजा, तीन गुना भुजा बराबर आपका 120 सेंटीमीटर है। तो भुजा के बराबर हो जाएगा आपका कितना? चालीस, यानी चालीस सेंटीमीटर आपका आएगा। तो चालीस सेंटीमीटर ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी ही राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि निम्न में कौन सा कथन आपका सत्य है, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू होगी। तो पहला स्टेटमेंट है कि सभी वर्ग आयत होते हैं, जितने भी जो वर्ग है वो क्या होते हैं, आयत आपके होते हैं। तो ऑल स्क्वायर्स आर रेक्टेंगल, बिल्कुल करेक्ट आपका है। जितने भी वर्ग हो गए उसमें आयत आपके, वे सभी के सभी जो वर्ग है, जितने भी वर्ग हो गए वो आयत आपके। तो क्यों? क्योंकि आयत में क्या होता है, आमने सामने की जो भुजा होती है वो बराबर होती है और वर्ग में भी आमने सामने की जो भुजा होती है वो बराबर रहती है, इक्वल आपकी होती है। चलिए, जो वर्ग है उसमें चारों भुजाएं बराबर होती है, लेकिन जो आयत होता है, जो रेक्टेंगल होता है उसमें चारों भुजाएं बराबर नहीं होती, इसलिए सभी जो आयत है इसमें आपके वर्ग नहीं होते हैं। तो इसमें पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट सत्य है कि जितने भी जो वर्ग है वो आपके सही, आप जितने भी वर्ग हो गए वो आयत होता है, ऑप्शन है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा इसमें। तो इसलिए सभी जो आयत होते हैं वर्ग वर्ग नहीं होंगे, लेकिन सभी जो वर्ग होते हैं वो आयत आयत होते हैं। तो ऑप्शन है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका है, ऑप्शन है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि तीन और एक तिहाई, तीन और एक तिहाई समकोणों में डिग्रियों की संख्या है। तो डिग्रियों की संख्या बतानी है कि तीन और एक तिहाई में, तो तीन और एक तिहाई आपको लेना है।
समकोण जो होता है यानी इसमें जो तीन और एक तिहाई जो समकोण है यानी राइट एंगल्स आपका है उसमें डिग्रियों की संख्या इसमें जो बतानी है कि कितनी होगी। तो इसमें सबसे पहले तीन आपका तीन गुना नाइन्टी डिग्री प्लस एक तिहाई यानी एक बटे तीन आपका होगा गुना नाइन्टी डिग्री आपका हो जाएगा। तो जब इसे ये आपका हो जाएगा नौ तीस सत्ताईस, दो सौ सत्तर डिग्री आपका हो गया प्लस ये हो जाएगा आपका तीस तिया नब्बे, तो तीस डिग्री आपका हो जाएगा। तो दो सौ तीस प्लस तीस कितना होगा, तीन सौ डिग्री आपका आएगा। तो तीन सौ डिग्री कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि निम्न पैटर्न में लुप्त परिशिष्ट की पहचान करनी है, आइडेंटिफाई आपको करना है। जैसे दिया गया है दो चार बारह अड़तालीस दो सौ चालीस, तो इससे अगली संख्या पूछी गई है कि इसमें क्या आएगा। तो देखिए दो की मल्टीप्लाई जब हम दो से करेंगे तो दो गुना दो चार हो जाएगा, और चार की मल्टीप्लाई जब हम तीन से करेंगे तो चार तिया बारह, बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस और अड़तालीस पंजे होता है आपका दो सौ चालीस, और दो सौ चालीस छिक्का कितना होगा, चौदह सौ चालीस आपका होगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, चौदह सौ चालीस आपका आएगा। तो चौदह सौ चालीस कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी ही यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि आठ श्रमिकों की साप्ताहिक कमाई जो है वो रुपए में नीचे आपको दी गई है। जैसे सैंतीस सौ बीस हो गई, दो सौ सत्ताईस सौ चालीस है, छत्तीस सौ चालीस, तैंतीस सौ अस्सी, तैंतीस सौ तैंतीस सौ जो आपकी अस्सी हो गई, सैंतीस सौ पैंतीस है, उनतीस सौ पैंतीस है, छत्तीस सौ तीस है, सैंतीस सौ नब्बे है, सैंतीस सौ दस है, बत्तीस सौ सत्तर है, छत्तीस सौ पचास है, अड़तीस सौ चालीस, चौंतीस सौ पिछहत्तर, अड़तीस सौ चालीस, अड़तीस सौ पचास, पैंतीस सौ अस्सी और उनतालीस सौ पचास, बत्तीस पैंतीस सौ बीस आपकी है। तो कितने श्रमिकों की साप्ताहिक कमाई जो है वो रुपये पैंतीस सौ रुपये सैंतीस सौ पचास के बीच में है, ये आपको बतानी है। तो कितने की होगी, तो इसमें यहाँ पर आपको देखना है कि कितने की यहाँ पर जो कमाई है वो पैंतीस सौ और सैंतीस सौ पचास के बीच में है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पैंतीस सौ से ऊपर यानी इसमें सबसे पहले आता है आपका ये हो जाएगा, एक तो आपका सैंतीस सौ बीस हो गया, छत्तीस सौ चालीस आपका हो जाएगा, सैंतीस सौ सैंतीस सौ जो है इसमें सैंतीस सौ पैंतीस है, छत्तीस सौ तीस आपका है, देन आता है सैंतीस सौ दस, सैंतीस सौ दस है, छत्तीस सौ पचास आपका है, पैंतीस सौ अस्सी है, और इसके बाद आता है पैंतीस सौ बीस, पैंतीस सौ बीस जो है यानी पैंतीस सौ और सैंतीस सौ पचास के बीच में। तो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो कितने श्रमिकों की, आठ श्रमिकों की। तो ऑप्शन सी में आठ दिया गया, आठ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि एक विशेष दिन किसी बेकरी की दुकान में हुई विभिन्न वस्तुओं की बिक्री रुपए में नीचे आपको दी गई है। जैसे वस्तु हो गई है, बिक्री है, जो बिस्कुट है वो अट्ठारह सौ रुपये में है, केक और पेस्ट्री आठ हज़ार में, ब्रेड छब्बीस सौ, ढोकला नौ सौ में। तो निम्न में से कौन सा सही आपका नहीं है? तो चलिए इसमें जो ढोकला की जो बिक्री, इसमें जो सही नहीं है वो आपको बताना है। तो जैसे यहाँ पर आपको ऑप्शन है कि बिक्री ढोकला की बिक्री बिस्कुट की बिक्री की आधी है, तो ढोकला की जो आपकी है इसमें कि इसमें रॉन्ग हो जाएगा। बी ऑप्शन है कि ब्रेड की बिक्री बिस्कुट और ढोकला की कुल बिक्री से रुपये सौ कम है। तो इसमें देखिए जो ढोकला की जो बिक्री है वो बिस्कुट की बिक्री से क्या आधी है, क्यों? देखिए यहाँ पर आपका ये हो जाएगा ए जो है आपका नौ सौ बराबर यानी अट्ठारह सौ बटे दो, तो कितना नौ सौ बराबर नौ सौ आपका हो जाएगा, यानी इक्वल आपकी है। अब आता है कि ब्रेड की तो बिक्री बिस्कुट और ढोकले की कुल बिक्री से रुपये सौ कम है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा छब्बीस सौ जो थी छब्बीस सौ ब्रेड की बिक्री है, और यहाँ पर बिस्कुट और ढोकला की कुल बिक्री अगर हम लगाते हैं ये हो जाएगा अट्ठारह सौ जो है बिस्कुट की है, उसके बाद अट्ठारह सौ रुपये में बिस्कुट है, नौ सौ रुपये में आपका ढोकला है, नौ सौ रुपये में ढोकला है और सौ रुपये से कम आपको दी गई है, तो इसमें छब्बीस सौ ये हो जाएगा टोटल। ये कितना बैठता है छब्बीस सौ आपका बैठेगा, ये दो टोटल भी आपका छब्बीस सौ है, ये भी आपका गलत हो गया। सी ऑप्शन है कि केक और पेस्ट्री की बिक्री ब्रेड की बिक्री से चौवन सौ रुपये चौवन सौ अधिक है, कितनी चौवन सौ इसमें अधिक आपकी है, ये भी आपका गलत है। डी ऑप्शन है कि बिस्कुट और ब्रेड की कुल बिक्री केक और पेस्ट्री की बिक्री की आधी है, बिल्कुल सही आपका है। तो यहाँ पर जो बिस्कुट है वो अट्ठारह सौ में था प्लस छब्बीस सौ is not equal आठ हज़ार बटे दो, तो इसमें हो जाएगा कि यह हो गया चवालीस सौ is not equal आपका कितना, ये हो जाएगा चार हज़ार, ये कितना आया चार हज़ार आपका आता है। तो राइट आंसर क्या हुआ ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि दिए गए वस्तुओं के समूह में से वस्तुओं की संख्या को गिनते समय एक बच्चा एक वस्तु को दो बार गिनता है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या की पूर्व अवधारणा को दिए गए संदर्भ में सुदृढ़ करने की आवश्यकता है। तो किसकी आवश्यकता यहाँ पर होगी, ऑप्शन ए है कि वर्गीकरण रॉन्ग, ऑप्शन बी एक एक की संगति बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सेवनटीन क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणितीय संप्रेषण को बढ़ाने या उन्नयन का अर्थ है। तो उन्नयन का जो अर्थ है वो क्या होता है, ऑप्शन ए कि बच्चों को तत्परता के साथ प्रश्नों का उत्तर देने योग्य बनाना, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है कक्षा में वाद विवाद के लिए प्रोत्साहित करना, रॉन्ग। ऑप्शन सी गणितीय चिंतन को सुव्यवस्थित, संगठित तथा अभिव्यक्त करना, राइट। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 18 कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रभावी पद्धति को निरूपित करता है जो विद्यार्थियों द्वारा की गई संक्रियाओं में इस तरह की त्रुटियों को सुधारे, जैसे एक बटे चार प्लस एक बटे चार इक्वल हो गया दो बटे आठ। तो इसमें तो इसमें है ऑप्शन ए है आपका कि उपयुक्त परिस्थिति को दर्शाने के लिए भिन्न के मूर्त प्रतिरूप मॉडल का उपयोग करके, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा।
ऑप्शन ए क्या इसमें करेक्ट आंसर आपका है, यानी ये हो जाएगा कि एक बटे चार प्लस एक बटे चार, ये हो जाएगा दो गुना एक बटे चार आपका। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कि विद्यार्थियों में गणित की चिंता को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी संभावना सबसे कम संभावना किसकी है? ऑप्शन ए वार्षिक परीक्षा रॉन्ग, ऑप्शन बी गणित में प्रतीकात्मक भाषा का प्रभुत्व रॉन्ग, ऑप्शन सी गणित की संचयी प्रकृति रॉन्ग, ऑप्शन डी रचनात्मक आकलन राइट। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि गणित के लक्ष्यों एवं उद्देश्यों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा असंगत कथन है? तो असंगत कथन क्या होगा? ऑप्शन ए कि लक्ष्य औपचारिक है जबकि उद्देश्य कार्यात्मक एवं सूचनाप्रद है, रॉन्ग। ऑप्शन बी लक्ष्य एक से अधिक विषयों के साथ एक समान है जबकि उद्देश्य प्रत्येक विषय के लिए विशिष्ट है, रॉन्ग। ऑप्शन सी लक्ष्य अल्पकालिक है जबकि उद्देश्य दीर्घकालिक है, राइट। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि प्राथमिक स्तर पर कक्षाई आकलन का निम्नलिखित में से क्या एक वांछित उद्देश्य नहीं है? तो क्या नहीं होगा? ऑप्शन ए शिक्षार्थियों को प्रतिपुष्टि प्रदान करना, रॉन्ग। ऑप्शन सेकंड की शिक्षार्थियों के प्रदर्शन की तुलना एक दूसरे से करना, राइट। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कि निम्नलिखित में से गणित की कौन सी शब्दावली अपरिभाषित है? तो अपरिभाषित कौन सी होगी ये आपको बताना है। ए होगा प्राकृत संख्याएं, बी एक चतुर्भुज के विकर्ण, सी है रेखा और डी बिंदु। तो इसमें जो आपकी होगी तो इसमें जो शब्दावली अपरिभाषित होगी वो कौन कौन सी इसमें आपका होता है? तो इसमें जो सीक्वेंस बने इसमें ए हो गया यानी प्राकृत हो गया, फिर आपका रेखा है और फिर बिंदु, तो इसमें ए सी डी आपका हो गया। तो इसमें राइट आंसर जो होगा option number A C D, option D में ऑप्शन डी ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति ट्वेंटी ट्वेंटी के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक सिद्धांतों का निरूपण करता है जो कि शिक्षा प्रणाली व्यवस्था का मार्गदर्शन करेगा? तो कौन यहाँ पर मार्गदर्शन करता है? ए ए इसमें है कि शैक्षिक और गैर शैक्षिक दोनों क्षेत्रों में प्रत्येक विद्यार्थियों के समग्र विकास को प्रोत्साहित करना, बिल्कुल करेक्ट है। बी है कि बहुविषयक और समग्र शिक्षा पर बल देना, ये भी सही होगा। सी केवल दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए प्रौद्योगिकी का व्यापक उपयोग, रॉन्ग। डी है कि नवाचार को बढ़ावा देने के लिए सृजनात्मक और आलोचनात्मक चिंतन को प्रोत्साहित करना, ये भी आपका सही होगा। तो ए बी और डी आपका करेक्ट है। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा ए बी डी। कौन से ऑप्शन में? ऑप्शन बी में, ऑप्शन बी ही राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ट्वेंटी फोर अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 24 है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक कक्षाओं में मापन की अमानक इकाइयों को प्रस्तुत करने का सर्वाधिक उपयुक्त उद्देश्य है? तो उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ए कि यह जानना कि मापन की कुल कितनी अमानक इकाइयां हैं, रॉन्ग। ऑप्शन बी मापन की इकाइयों का एक प्रणाली से दूसरी प्रणाली में रूपांतरण की अवधारणा की शिक्षण, रॉन्ग। सी ऑप्शन है मानक इकाइयों की आवश्यकताओं को समझना, राइट। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 25 है कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों को वृत्त की संकल्पना प्रस्तुत करते समय शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सबसे अंतिम चरण कौन सा होना चाहिए? ऑप्शन ए वृत्त की परिभाषा देना, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट 26 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अवधारणा के लिए टेनग्राम का उपयोग शिक्षण अधिगम सामग्री टीएलएम के रूप में सबसे कम प्रभावकारी है? तो सबसे कम जो प्रभावकारी है वो किसमें होगा? ऑप्शन ए दिक् स्थान संबंधी विवेचना, रॉन्ग। ऑप्शन बी संख्या बोध, राइट आंसर। तो संख्या बोध में आपका होगा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 27 है कि निम्नलिखित में से कौन सा गणित में अंतर्दर्शी ज्ञान के संबंध में सही है? ऑप्शन है अंतर्दर्शी ज्ञान में तत्कालिकता और स्वयं साक्ष्य जैसे संज्ञान कोई भूमिका नहीं निभाते हैं, रॉन्ग। ऑप्शन बी यह सदैव पुख्ता ज्ञान और तार्किक दलीलों पर आधारित होता है, रॉन्ग। ऑप्शन सी यह एक ऐसा ज्ञान है जो साधारणतः आनुभविक साक्ष्यों पर आधारित नहीं होता है, राइट। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट 28 क्वेश्चन है कि आधारभूत अवधारणाएं जैसे कि विभाजन इकाइयों का बोध, संरक्षण, टाइलों का पैटर्न, टेसेलेशन इत्यादि गणित की किन अवधारणाओं के अधिगम का, का आधार है? तो अधिगम का जो आधार है लंबाई का मापन, रॉन्ग। ऑप्शन बी द्विविमीय आकृतियों के क्षेत्रफल का मापन, बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 29 कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा गणित अध्यापन के लक्ष्य के रूप में सबसे कम उपयुक्त है? ऑप्शन ए तीव्रता से गणना करने के लिए युक्तियां और तकनीकें सीखना, बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है 30 क्वेश्चन कि प्राथमिक कक्षा की गणित की पाठ्य पुस्तकों में इबारती सवालों को शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा श्रेष्ठ स्पष्टीकरण है? ऑप्शन ए प्रतीकात्मक समस्याओं की तुलना में इबारती सवाल को हल करना कठिन होता है यह बच्चों के चिंतन कौशल में वृद्धि करता है, रॉन्ग। ऑप्शन बी इबारती सवाल अधिगमकर्ताओं को उन वास्तविक जीवन की स्थितियों से जोड़ने में सहायता करता है जिनमें गणितीय चिंतन सम्मिलित है, राइट। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ये लास्ट क्वेश्चन आपका था। चलिए जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.